Hello everyone, welcome back to sscmathon. SSC के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज चल रही है। एसएससी 2021 का क्वेश्चन है, फटाफट से देखो क्या दिया हुआ है। ये एक ट्रिग्नोमेट्री का वैल्यू पूछा गया, sine 23 degree, cos 67 degree, sec 52 degree, sine 38 degree, cos 23 degree, sine 67 degree, cosec 52 degree, cos 38 degree divided by cosec square 22 degree minus tan square 70 degree. ठीक है, ध्यान से सुनना। हम लोग क्या होता है, अगर वैल्यू सपोज साइन के वैल्यू हम लोग लिखते हैं साइन 90 डिग्री माइनस थीटा, तो क्या हो जाता है सर, ये कॉस थीटा होता है। अब कॉस 90 डिग्री माइनस थीटा तो क्या होता है सर, साइन थीटा होता है। अच्छा, tan 90 degree minus theta तो क्या होता है सर, कॉट थीटा होता है। कॉट 90 डिग्री माइनस थीटा तो क्या होता है सर, ये टेन थीटा होता है। सेक 90 डिग्री माइनस थीटा तो क्या होता है सर, कोसेक थीटा होते हैं। और sec cosec 90 degree minus theta तो क्या होता है, सेक थीटा। ये ट्रिग्नोमेट्री के कोई सीरीज दिया हुआ है, 6 वीडियो या फिर 7 वीडियो टोटल है, उसमें देख लेना, डिटेल्स में दिया हुआ है कि ASTC क्या होता है। ऑल फर्स्ट क्वाड्रेंट में सब पॉजिटिव होते हैं, सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, ऑल साइन टेन कॉस, ठीक है, एस पॉजिटिव होते हैं। यहाँ पे एक सेकेंड रुक जाओ, एस साइन पॉजिटिव होते हैं, all sine tan tan positive third quadrant में, और यहाँ पे क्या हो जाएगा सर, ये कॉस हो जाएगा। ठीक है, तो साइन के साथ कोसेक भी पॉजिटिव होते हैं, टेन के साथ कॉट भी पॉजिटिव होता है, कॉस के साथ सेक भी पॉजिटिव होता है। ठीक है, तो ये अभी जानने का ज़रूरत नहीं है, खाली ये कन्वर्सन जान लो किस तरीके से होता है, क्या होता है, कैसे होते हैं। अब देखो समझने की कोशिश करते हैं, ध्यानपूर्वक सुनना और थोड़ा सा इसको सोचो कि सपोज आपको दिया हुआ है साइन थीटा गुना कॉस 90 माइनस थीटा, इसके वैल्यू क्या हो जाएगा। देखो कॉस 90 माइनस थीटा का वैल्यू साइन थीटा होता है, तो ये हो जाएगा sine square theta, sine square 20 sorry theta लिखो। अब देखो sine 23 degree and cos 67 degree, इन दोनों को जोड़ोगे तो आपको 90 डिग्री आएगा। 23 प्लस 67, देखो 7 3 10, 6 2 8 2 10, तो 90 डिग्री आ रहा है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये साइन स्क्वायर थीटा होगा, प्लस यहाँ पे सेक 52, सर सेक 52 इसको क्या करें sir, sec 90 minus theta cosec theta होता है, सेक 90 माइनस थीटा करोगे तो कोसेक थीटा आएगा, तो कोसेक के लिए क्या हो जाएगा sir, cosec 38, cosec 38 sine 38 cut जाएगा तो सर 1 आएगा, प्लस कॉस 23 साइन 67, तो इसको लिख सकते हो सर, क्या सर लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हो साइन 67 डिग्री को लिख सकते हो 90 माइनस 23, हाँ सर लिख सकते हैं। तो जैसे ही 90 माइनस 23 लिखे, साइन 90 माइनस थीटा फॉर्मेट में पड़ गया, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा cos theta, cos 23 degree आ जाएगा, तो cos 23 into cos 23 that is equals to cos square 23 degree.
प्लस देखो cosec 52 cos 38, cos 38 को क्या लिख सकते हो सर, साइन 52 डिग्री, तो ये दोनों कट जाएगा, मल्टीप्लिकेशन होने पे एक आ जाएगा। तो देखो यहाँ से इन दोनों का वैल्यू क्या होता है, sine square theta plus cos square theta 1, इन दोनों का वैल्यू क्या होता है सर 1, 2 होते हैं, 1 प्लस 1 तो टोटल 3 आएगा ऊपर। नीचे क्या आ रहा है cosec square 20 minus tan square 70, देखो cosec square theta 20 degree minus tan square 20, tan square की जगह पे क्या लिखते हो सर, tan square 70 degree दिया हुआ है, तो इसको लिखो tan square 90 minus 20 लिख सकते हो 70 को, तो 90 माइनस थीटा क्या होता है cot theta, cosec square 20 degree minus cot square 20 degree. अब cosec square theta equals to 1 plus cot square theta होता है, तो cosec square theta minus cot square theta के वैल्यू सर 1 होता है, तो नीचे 3/1 आपका उत्तर, सही उत्तर option number 1 is the correct answer. Okay sir, clear हुआ? ये बहुत बेसिक बेसिक स्टेप से हम सिखाने की कोशिश कर रहे हैं आपको। अगर कोई भी डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, पूछ लेना, क्योंकि ये डाउट नहीं रहना चाहिए एग्जाम से पहले। ओके सर, मिलता है नेक्स्ट क्लास में। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.